पान के जादोई उपाई पान का पत्ता लेना है साई जो छोटा पड़ा जो भी पत्ता लें लेकिन ध्यान नखें वो पूरी तरह से साफ हो अब आपको मैं पान के पत्ते के उपाई बताने चारी हूँ जो सबसे पहला उपाई है वो है करजे की समस्या से छुटकारा पाने के लिए अगर आपके उपर करजा चड़ा होगा है आप उसको उतारने की लाग कोशिशे कर रहे हैं लेकिन करजा है की उतारने का नाम नहीं ले रहा करजा एक बोज होता है मानों किसी की उपर जो करजा चड़ा होगा है ना उसका किसी भी काम में मन नहीं लगता जब तक उसका करजा उतरता नहीं, वो अपनी life को ढंग से smoothly नहीं जी सकता, मतलब उसके उपर एक बोज रहता है हर दम की करजा कब उतरेगा, अगर आपकी सिर के उपर भी करजे का बोज है और आप उससे जल से जल छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको एक प हनुमान जी को चड़ा के आना है, उससे पहले आप उस पत्ते को फोल्ड कर लें और उसका बीड़ा बना कर आप हनुमान जी को चड़ा के आएं, और हनुमान जी से प्रातना करें कि हम जो मेरा करजा है उसको जल से जल उतारें, आपकी हनुमान जी जरूर हेल्प करेंगे, इस उपाई को आप लगातार तीन मीने हर मंगलवार को करते रहिए आपका करजा जल्दी ही हनुमान जी उतारेंगे आपका करजा जल्दी ही उतरने के कहीं न कहीं से कोई न कोई रास्ता बन ही जाएगा अब मैं आपको बताती हूँ पान के पत्ते का दूसरा उपाई, पान के पत्ते का जो दूसरा उपाई है वो आपके money flow को बढ़ाने का, यानि कि अगर आपके पास पैसों का regular flow नहीं है, पैसा कभी आता है, कभी नहीं आता, कभी अचानक से बहुत जादा आ जाता है और कभी बिल्कुल ही नहीं आता, यानि कि कोई आपके पास regular source नहीं है, कि पैसा कैसे आए, कि पैसा इतना आएगा ही सही, या आपके पास जो पैसों की problem है, वो हर दम बने ही रहती है, तो पान के पत्ते का इतना अच्छा उपाई बताने जारी हूँ, जिसे अगर आप कर लेते हैं तो आपके पास money problem कभी भी नहीं फटकेगी, यानि कि money की problem आपके पास कभी भी नहीं आएगी, इसके लिए इस उपाई को आपने फ्राइडे को करना है, शुकल पक्ष के किसी फ्राइडे से आप इस उपाई को करिए, और हर फ्राइडे को आप इस उपाई को लगातार करत पाता के मंदिर में चढ़ाखकर आना है। और उनसे आपने prayer करनी है कि वो आपकी money problem को जल से जल दूर करे। आपकी ये money problem इस उपाय से जल्दी ही दूर हो जाएगी अगर आप इस उपाय को नवरातरों में लगातार 9 दिन भी करते हैं तब भी आपके life से money problem हमेशा के लिए दूर चली जाएगी इस उपाय के लिए आपने जो गुलाब के फूल की पत्या रखनी है जो पान की पत्य का खुर्दरा side हिस्सा होता है उसके उपर रखनी है चिकने वाला हिस्सा नीचे रहेगा और आपने उसके उपर रखना है और फिर मादुर्गा को चड़ा के आना है अब मैं आपको बताने जा रही हूं पान की पत्ते का next उपाय ये उपाय है रुके हुवे काम को पुरा करन है लड़का पसंद आगया लड़की पसंद आगी लेकिन मैरे इसकी date final नहीं हो पा रही है या आपने जैसे जगा ले लिए उसके उपर आप मकान नहीं बना पा रहे है यानि कि आपका कोई भी काम है लंबे टाइम से अटका हुआ है और आप चाहते हैं कि किसी भी तरीके स वो काम पूरा हो जाए तो इसकी लिए आपने एक पान का पत्ता लेना है और उसके जो खुर्दरे वाले हिस्से के ऊपर दो लोंग रखनी है और उसको आपने दोनों हातों से जल में विसर्डित कर देना है मन में ये विचार करते हुए कि इस पान के पत्ते के साथ जो मेर काम में आने वाली बाधाएं हैं वो भी बहे गई हैं जैकीन मानिये इस उपाय को करने से आपके जो काम में जो बाधा आ रही है जो रुकावाट आ रही है वो जल्दी ही दूर हो जाएगी और आपका वो काम जल्दी ही थोड़े ही समय में पूरा हो जाएगा अब मैं आप आपको बताने वाली हो next पान की पत्ते का उपाई वो हम कर सकते हैं अच्छी हेल्थ के लिए मानो डोक्टर ने आपको बोल दिया कि आपकी सर्जरी होनी है और सर्जरी से तो हर किसी को डर लगता ही है हर कोई चाहता है कि उससे सर्जरी ना करवानी पड़े अगर आपको भी पान का पत्ता लेना है और उस पान की पत्ते इस बार आपने जैसे जो पान का पत्ता लिया उसकी चिकनी वाली साइट आपने सिंदूर से अपने हातों से शिरी राम लिखना है आप राम या शिरी राम कुछ भी लिख कर हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनको चड़ाकर आ नो मंगलवार तक आप लगातार इस उपाय को करते रहें हनुमान जी से प्रातना करिए कि जल्दी ही वो आपकी हैथ ठीक करें आपको जो सर्जरी डॉक्टर ने बोली है वो आपको ना करवानी पड़ें जल्दी ही आपकी ये प्रोब्लम भी दूर हो जाएगी अब मैं आपको बताने वाली हूँ नेक्स्ट उपाय वो नेक्स्ट उपाय है नीन ना आने की समस्या आजकल नीन ना आने की समस्या बहुत जादा कॉमन होगी है हम रात को देर तक करवटे बदलते रहते हैं लेकिन नीन है कि आने का नाम नहीं लेती या नीन आती भी है तो बूरे सपने आते हैं या आती है तो हम अचानक से घबरा कर बीच में उठ जाते हैं यानि कि आपको नीन से जुड़ी हुई किसी भी परकार की कोई भी समस्या है यानि कि आपको नीन ना आने से जुड़ी कोई भी समस्या है तो इसकी लिए आपने एक पान का पत्ता लेना है और उसकी जो डंडी तोड कर दोनों साइड से थोड़ा सा सरसो का तेल लगाना है उसके बाद आपने उस पान के पत्ते को अपने सिरहने या सिर के पिलों के नीचे रख कर सो जाना है इसको आप लगातार 7 days इस उपाय को करिए जैसे सुबह रात को आप उस पान के पत्ते को सिरहने के नीचे रख कर सोगे next day वो सुबह पान का पत्ता आपने गली में बहार भैंक देना है इस उपाय को करने से आपकी नीन से जुड़ी हुई जो भी परिशानी है वो दूर हो जाएगी आपको मैंने पान के पत्ते के जो भी उपाय बताए हैं वो करने में बहुत ही असान है अगर आपको इन में से किसी भी प्रोब्लम का किसी भी समस्या का सामना करना पढ़ रहा है तो आप इन उपायों को करके आप अपनी उस प्रोब्लम से चुटकारा पा सकते हैं अगर आपको ये मेरे छोटे छोटे उपाय अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब् करें वीडियो को लाइक करें और अपनी फ्रैंड्स के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करना ना भोलें ताकि आपको मेरी वीडियो से सबसे पहले मिलें ओम नमेश्युवर्ण